हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं uti nifty 200 momentum 30 index fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले छः महीने, एक साल, तीन साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएबी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले छः महीने, एक साल, तीन साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें uti nifty 200 momentum 30 index fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। uti nifty 200 momentum 30 index fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले छः महीने पे रिटर्न दिया वो रिटर्न है तेईस पॉइंट सात दो परसेंट का। एक साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो एक साल में इकसठ पॉइंट चार आठ परसेंट का रिटर्न दिया है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में तेईस पॉइंट एक आठ परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की इनकी बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है उनतीस पॉइंट नौ सात परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। क्या मिल सकता है ये चीज़ मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है पच्चीस रुपया तेरह पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये four star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है उनासी सौ उनासी करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हमारे demate account से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो छः महीने में आपका पैसा जमा होता तीस हज़ार, आपको मिलता तैंतीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपया, यानी कि एसआईपी के थ्रू छः महीने में आपको ग्यारह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
एक साल की बात करें तो एक साल में आपका पैसा जमा होता है साठ हज़ार, आपको मिलता है उनासी हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपया, यानी एक साल में आपको एस I P के थ्रू बत्तीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता तीन लाख सात हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपया, यानी तीन साल में आपको एस I P के थ्रू इकहत्तर परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप एक बार में एक लाख रुपए का लमसम किया होता तो छः महीने पे आपका एक लाख रुपया एक लाख ग्यारह हजार दो सौ उनतीस रुपया होता। एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इकसठ हजार चार सौ अस्सी रुपया होता और तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख छियासी हजार नौ सौ पाँच रुपया होता। होल्डिंग की बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल तीस स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है Hindustan Aeronautic Limited capital goods, Torrent Limited service, Bajaj Auto Limited automobile, Coal India Limited energy, Bharat Electronic Limited capital goods, REC Limited financial, Tata Motors Limited automobile, Power Finance Corporation Limited financial, NTPC Limited energy, TVS Motor Company Limited automobile के क्षेत्र में है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है एक सौ पॉइंट एक परसेंट और कैश पे है माइनस जीरो पॉइंट एक परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर के लोकेशन की अगर बात करें तो ऑटोमोबाइल पे है बाईस, कैपिटल गुड्स पे अठारह पॉइंट सात, हेल्थ केयर छः सोलह पॉइंट एक, फाइनेंशियल बारह पॉइंट नौ, एनर्जी नौ पॉइंट आठ, कंस्ट्रक्शन नौ पॉइंट दो, सर्विस छः पॉइंट चार और अदर्स पे है पाँच परसेंट। यानी कि अगर आप uti nifty 200 momentum 30 index fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इनकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो छब्बीस पॉइंट तीन सात और पीबी रेशियो पाँच पॉइंट तीन दो। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको एक हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप पाँच सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं अपना एसआईपी। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं uti nifty 200 momentum 30 index fund का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में इकसठ पॉइंट पाँच, तीन साल में तेईस पॉइंट दो और एनुअल है तीस का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity large cap mutual fund का एक साल में उनचालीस परसेंट, तीन साल में सोलह पॉइंट सात का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल या फिर तीन साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न दिया है। तो अगर आप एक लार्ज कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे।
अगर इसके आसपास इसी तरीके का आपको सिमिलर फंड्स देखना हो तो इससे अच्छा कोई भी इसके आसपास सिमिलर फंड्स अच्छा नहीं है। इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट चार छः परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं तो एग्जिट लोड नील है, यानी कि आप अपना पैसा यहाँ से किसी भी टाइम निकाल सकते हैं बिना कोई चार्जेस के। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको बीस परसेंट टैक्स देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। इनकी fund house and investment objects की अगर बात करें तो uti mutual fund total assist पे इंडिया पे नंबर आठ पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ का। Uti nifty 200 momentum 30 index fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है uti mutual fund की तरफ से। श्रवण कुमार गोयल अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ पचासी करोड़ का और लेटेस्ट ने भी है पच्चीस रुपया तेरह पैसा। Uti nifty 200 momentum 30 index fund direct growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount पाँच सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम एक हज़ार रुपये का सेट किया गया है। इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है nifty 200 momentum 30 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया uti nifty 200 momentum 30 index fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।